हेलो चिल्ड्रन, आज हम अपने चैप्टर का Part C लेंगे, जिसमें कि हमने फर्स्ट देख लिया था लिटरेचर, एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम। अब थर्ड वन है आर्किटेक्चर। आर्किटेक्चर में देखेंगे कि इन लोगों ने मतलब राजपूत एज में किस तरीके से जो आर्किटेक्चर वर्क है, जैसे मंदिर बनवाए, ठीक है, गुफाएँ बनवाई, तो वो अब हमें देखना है कि मैं रीड करूँगी और एक्सप्लेन करूँगी, तो ध्यान से सुनिएगा। Among the various construction during the Rajput age, temple construction is noteworthy. तो मतलब जितने भी कंस्ट्रक्शन किए जाते थे, जैसे महल बनवाए जाते थे, गुम्बज बनवाए जाते थे, तो राजपूत एज में जो मंदिर का निर्माण है, मतलब वो बहुत ही प्रख्यात रहा और बहुत ही अच्छा रहा कि मंदिरों का निर्माण बहुत ज़्यादा हुआ राजपूत एज के दौरान। The Rajput kings were fond of construction grand and architect building. तो जो राजपूत लोग थे, राजपूत जो राजा थे, उन लोगों को एक तरीके का बहुत मतलब एक नशा सा था मंदिर बनवाना, बिल्डिंग्स बनवाना। The architecture and sculpture of that time is evident evident from the temple, fort, palaces, lake etcetera. तो ये जो फोर्ट है, पैलेस है, टेम्पल्स हैं, ये एक तरीके से एविडेंस है। एविडेंस मतलब ये देखने को सबूत मिलते हैं कि हाँ, मतलब उस टाइम के राजा लोगों को इन सब चीज़ों को एक तरीके का ये मतलब देखने को ये सबूत मिलता है कि राजपूत एज में काफ़ी कुछ ये निर्माण किया गया। Among the temples, Khajuraho in Madhya Pradesh and the Puri temple of Lord Jagannath are famous for their architecture and sculpture. तो जो जगन्नाथपुरी का जो टेंपल है और पुरी में जो जगन्नाथपुरी टेंपल है, मध्य प्रदेश में जो खजुराहो टेंपल है, ये इनके आर्किटेक्चर वर्क के लिए, स्कल्पचर, स्कल्पचर मतलब ये जो मूर्तियाँ बनाई जाती हैं, जो कलाकृतियाँ की जाती हैं, उसके लिए फेमस है। The Sun temple of Konark was also built during that time. तो जो कोणार्क टेम्पल है, सन टेम्पल जो है, वो भी काफ़ी फेमस रहा। The Konark temple was constructed with great finesse and was shaped like a chariot driven by seven horses. तो जो ये कोणार्क टेम्पल है, ये बहुत फेमस रहा उसके स्कल्पचर के लिए, उसके आर्किटेक्चर, उसके कंस्ट्रक्शन वर्क के लिए। इस मंदिर को एक ऐसा नक्शा दिया गया कि ऐसा लगा कि कोई रथ है जिस, जिसको सात घोड़े खींच रहे हैं। मतलब बहुत ही अच्छा आर्किटेक्चर वर्क था। Among the other sun temple of India, the Martand temple of Kashmir and the Modhera sun temple of Gujarat are famous. और कोणार्क टेंपल जो है उसके अलावा जो ये मार्टन टेंपल है कश्मीर में, सन टेंपल, मोडेरा टेंपल जो गुजरात में, वो भी काफ़ी फेमस रहे। A prominent feature of the Modhera temple is that the first ray of the sun fall directly on the idol. तो जो मोडेरा सन टेंपल है उसका खास एक मुख्य विशेषता ये है कि जो सूरज की किरणें हैं वो डायरेक्टली फर्स्ट वो मंदिर की मूर्ति पे गिरती है। तो ये बहुत ही अच्छा एक दृश्य होता है देखने का। तो देख रहे होंगे पिक्चर में खजुराहो टेंपल और ये तंजौर टेंपल है पिक्चर फर्स्ट और सेकंड सिक्स फोर में, सिक्स पॉइंट फोर में, सिक्स पॉइंट थ्री में देख सकते हैं। Now the Ellora caves of the Deccan have caves representing three religious, Hinduism, Buddhism and Jainism. तो जो ये एलोरा केव्स हैं दक्कन में, वो तीन धर्मों को प्रदर्शित रिप्रेजेंट करता है। पहला है हिंदुज़म, दूसरा हिंदुज़म, बुद्धिज़्म और जैनिज्म को। One among these is the grand Kailash temple. इनमें जो कैलाश टेम्पल है वो काफ़ी फेमस है। The Elephanta caves near Mumbai have a beautiful beautiful three face sculpture of Lord Shiva. तो जो एलिफेंटा केव है मुंबई के पास, वो उसकी खासियत ये है कि जो शिव की मूर्ति है वो थ्री फेस करती है तीन साइड से। The Meenakshi temple of Madurai is famous all over India. जो मदुरई टेम्पल है, मदुरई में जो मीनाक्षी टेम्पल है वो भी पूरे भारत में विख्यात है। The temple of South India are specially well known for their imposing gateway called gopuram. तो जो साउथ में जो मंदिर है उनका मतलब जो ये गेटवे है, बहुत विशाल गेट होता है, वो काफ़ी फेमस है जिसे गोपुरम कहा जाता है। तो साउथ के टेम्पल की ये एक खासियत है। After hearing about the fame of such grand temples, many foreign invaders came to loot them. तो ये सब जानने के बाद जो फॉरेन इन्वेडर्स थे, जो बाहर के आक्रमणकारी थे, उनको पता चला कि मतलब भारत में इतने ज़्यादा मंदिर हैं, इतने मतलब डेवलप हैं, संपन्न मंदिर हैं, तो उनको लूटने के लिए वो लोग भारत चले आए। The magnificent Somnath temple of Gujarat was attack many times. तो इसी तरीके से गुजरात का जो सोमनाथ मंदिर है वो कई बार आक्रमणकारियों द्वारा उस पर आक्रमण किया गया। तो ये तो रहा राजपूत एज के जो आर्किटेक्चर वर्क है उसके बारे में। नेक्स्ट वीडियो में हम आगे का देखेंगे कि सोमनाथ जो टेम्पल है उस पर किस तरीके से आक्रमण किया गया था। तो आज के वीडियो के लिए अच्छे से समझ, नेक्स्ट वीडियो में हम आगे का चैप्टर कंटिन्यू करेंगे। Okay, thank you.